बात करते हैं ASSESSMENT OF FIRM का। असेसमेंट का मतलब होता है टोटल इनकम निकालना, फिर उसकी टैक्स लायबिलिटी निकालना, यही असेसमेंट होता है। हमने इंडिविजुअल के क्वेश्चंस तो बहुत सारे इंटर में किए थे, फर्म भी इंटर में किया था, लेकिन फर्म दोबारा करेंगे, कुछ एडवांस चीजों के साथ करेंगे हम फर्म का असेसमेंट। लेकिन पहले हम फर्म पे टैक्स का रेट देख लेते हैं, रेट ऑफ टैक्स क्या होता है, रेट ऑफ टैक्स। और फर्म का रेट ऑफ टैक्स होता है 30%। हालांकि स्पेशल रेट तो लगते ही लगते हैं। अगर मैं बोलूं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन तो उस पर आपका 20% लगेगा अंडर सेक्शन 112। अगर मैं आपसे कहूं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन तो 10% of amount in excess of 1 lakh under section 112A। अगर मैं आपसे बोलूं शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन तो 15% वाला भी लगेगा अंडर सेक्शन ट्रिपल वन ए। इसके बाद अगर मैं कैजुअल इनकम बोलूं तो 30% लगेगा अंडर सेक्शन 115 डबल बी। जो मैंने कैपिटल गेन के बाद एडवांस टैक्स लायबिलिटी वाला चैप्टर टीच किया था, जो स्पेशल रेट्स होते हैं बेटा, स्पेशल रेट्स जो होते हैं इनको कहा जाता है स्पेशल रेट्स। ये सारे तो ऑलमोस्ट सभी असेसी के लिए सेम रहेंगे, कंपनी के लिए भी, फर्म के लिए भी, इंडिविजुअल के लिए भी। जो जनरल रेट होता है, जनरल रेट, और जनरली सबसे ज्यादा तो यही रेट लगता है। कैपिटल गेन तो कम ही होगा, बिजनेस की इनकम मैक्सिमम होगी, और बिजनेस की इनकम पे आपका जो रेट लगाया जाएगा वो लगाया जाएगा बेटा 30% के रेट से आपके लिए रेट लगाया जाएगा। अब ये रेट इतना ज्यादा होता है 30% कि इसको बचाने की कवायद चलती रहती है, कोशिशें चलती रहती हैं 30% पे कैसे टैक्स बचाया जाए। अब सपोज करते हैं एक फर्म है ए, बी और सी, तीन पार्टनर्स हैं, तीनों ने रेशियो डिसाइड किया हुआ है one is to one is to one equal partners है। अब ये सपोज करते हैं इन्होंने इस प्रॉफिट ऑफ द फर्म जो था वो सपोज करते हैं प्रॉफिट ऑफ द फर्म था 30 लाख रुपए का। अब 30 लाख रुपए का था तो फर्म टैक्स पे करेगी और टैक्स पे करेगा at the rate of 30% और वो हो गया 9 लाख रुपीस। हालांकि सरचार्ज भी लगेगा 1 करोड़ से, वो 4 वाले रेट नहीं होते हैं जो हमने 4 रेट्स करे थे 10% 15%, वो केवल individual, H U F, A O P, B O I और आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर जिन पे स्लैब लगता है उनके लिए था। जिन पे स्लैब नहीं लगता है, कंपनी हो गई, फर्म हो गया, कंपनी हो गई, फर्म हो गया, और लोकल अथॉरिटीज हो गई, इनके लिए सरचार्ज डिफरेंट होते हैं। तो फर्म के लिए जो सरचार्ज है, मैं सबसे एंड में जब टैक्स निकालना सिखाऊंगा तो लिखूंगा, एक करोड़ से ज्यादा होता है तो ट्वेल्व परसेंट के रेट से सरचार्ज लगाया जाता है। एक करोड़ को अगर इनकम एक्सीड करती है वन करोड़ को, तो ट्वेल्व परसेंट के रेट से सरचार्ज लगाया जाता है। मैं अभी एंड में लिखवाऊंगा। और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस तो हमेशा लगाया ही जाता है, लेकिन उसको हम कंसिडर करेंगे तो हमारी कैलकुलेशन बहुत डिफिकल्ट हो जाएगी। और टॉपिक बहुत शानदार है, जबरदस्त लॉजिकल टॉपिक है, इसलिए हम थर्टी परसेंट पे कंसंट्रेट करते हैं। नौ लाख रुपए तो टैक्स पे करना पड़ेगा। अब nine lakh rupees is a huge amount. अब बचा इक्कीस लाख रुपए जो इनको डिस्ट्रीब्यूट होगा, नौ लाख रुपए इनका टैक्स में चला गया। तो इन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं, जो प्रॉफिट ऑफ द फर्म है हम अपने लिए रेम्यूनरेशन लेते हैं, हम तो फर्म के लिए काम करते हैं ना, सुबह आते हैं, हम भी शॉप ओपन करते हैं, हम भी काम करते हैं चार, हमने कोई एम्प्लॉय नहीं रखा है, एम्प्लॉय रखे हैं, उसके अलावा भी हम सुबह से शाम तक सर्विसेज फर्म को दे रहे हैं, तो हम तो रेम्यूनरेशन लेंगे। सर आपने कहा था सैलरी टू हिमसेल्फ डिसअलाउ हो जाती है, ये सैलरी टू हिमसेल्फ है ही नहीं, ये तो दो डिफरेंट डिस्टिंक्ट एंटिटीज हैं, फर्म और इंडिविजुअल। फर्म प्रोवाइड करने वाला है और किसको सैलरी दी जा रही है, इंडिविजुअल्स को दी जा रही है, तो सैलरी टू हिमसेल्फ कहां हुई? In case of sole proprietor, A के केस में ए अपने को सैलरी दे रहा था, कंसेप्ट ऑफ म्यूचुअलिटी, दो लोग परस्पर पारस्परिक काम करने के लिए दो लोगों का होना जरूरी है, यहां पे दो लोग हैं तो कोई ऑब्जेक्शन हो ही नहीं सकता है। ए ने कहा मेरी सैलरी दस लाख रुपए, बी ने कहा मेरी सैलरी दस लाख रुपए और सी ने कहा मेरी सैलरी दस लाख रुपए। इतने इतना हम काम करते हैं, मेहनत से काम करते हैं। इन्होंने फर्म की इनकम कितनी कर ली, नील कर ली, और टैक्स कितना हो गया, टैक्स नील हो गया। लेकिन अब इनकी इंडिविजुअल इनकम तो बढ़ गई, तो ए का टैक्स निकाल लेते हैं। ए का जो टैक्स आएगा एक लाख बारह हजार पांच सौ आएगा, टैक्स निकाल लेते हैं। बी का जो टैक्स आएगा वो एक लाख बारह हजार पांच सौ आएगा। सी का जो टैक्स आएगा एक लाख बारह हजार पांच सौ आएगा, तो three lakh thirty seven thousand five hundred. अब कंपैरिजन करो, अगर आप दोनों का कंपैरिजन करो तो जो टैक्स नौ, नौ लाख रुपए पे करना पड़ रहा था उसकी जगह अब आपको पे करना पड़ रहा है मात्र तीन लाख सैंतीस हजार पांच सौ। क्या मेरी बात समझ में आई आपके लिए? तो लोग क्या करते थे, इस तरीके से बहुत सारा रेम्यूनरेशन देके फर्म की इनकम कम से कम करने की कोशिश करते थे, क्योंकि फर्म की इनकम कम से कम करोगे तो थर्टी परसेंट वाला कम होगा, और पार्टनर्स की इनकम बढ़ाओगे तो स्लैब, और वो भी तीन तीन बार स्लैब लग रहा है। ए पहले जीरो में जा रहा है, फिर फाइव में जा रहा है, फिर ट्वेंटी में जा रहा है, फिर थर्टी में जा रहा है। इसी तरीके से बी भी और सी भी, तो कितनी इनकम पे जीरो लगा, कितनी इनकम पे फाइव लगा, कितनी इनकम पे ट्वेंटी लगा, फिर जाके थर्टी पे पहुंचा।
तो टैक्स लायबिलिटी तो कम हो ही जाएगी। अगर सरकार रोक लगा दे, सरकार रोक नहीं लगा सकती है। क्यों? क्योंकि एक फर्म के लिए कोई काम करेगा, पैसा तो दिया जाएगा। तो इनके पास एक दूसरा तरीका होता है, ये कहते हैं हम चलो इंटरेस्ट ज्यादा क्वांटिटी में ले लेते हैं, वो कहते हैं प्रॉफिट ऑफ द फर्म लिख लेते हैं तीस लाख रुपए। अब इंटरेस्ट टू पार्टनर्स को हम माइनस करते हैं। जब इन्होंने फर्म खोली थी तो सपोज करते हैं ये अपने घर से दस लाख रुपए लेके आया था, बीस लाख तीस, बीस लाख रुपए लेके आया था, बी भी बीस लाख रुपए की कैपिटल लगा चुका है और सी भी बीस लाख रुपए की कैपिटल। तो कहते हैं हम इंटरेस्ट ले लेते हैं, तो ए कितना करेगा, at the rate of fifty percent, तो दस लाख रुपए का इंटरेस्ट तो ए का हो जाएगा at the rate of fifty percent, दस लाख का इसका हो जाएगा। सर इंटरेस्ट टू हिमसेल्फ आपने डिसअलाउ करवा दिया था, कमाल कर रहे हो। वो हिमसेल्फ, यहाँ फर्म, फर्म में पैसा लगाया, पैसा उधार दिया, तो इंटरेस्ट क्यों नहीं लेंगे, at the rate of fifty percent, तो यहाँ पे ले लिया दस लाख। चलो फिफ्टी नहीं तो बीस परसेंट मान लो, बीस परसेंट मान ले, अगर ज्यादा पैसा यहाँ पर लगवा देते हैं, इतना पैसा मान लेते हैं कि उसका बीस परसेंट दस लाख रुपए के बराबर निकल के आ जाए, पचास पचास लाख रुपए मान लेते हैं, पचास पचास लाख मानोगे तो बीस परसेंट तो दस लाख रुपए हो जाएगा ना, फर्म की इनकम फिर नील हो जाएगी। और इनकी, इनका टैक्स कितना बन जाएगा जो यहाँ बनाया था three lakh thirty seven five hundred. तो सोचो जो टैक्स नौ लाख रुपए था वो आपने कितना कर दिया, तीन लाख सैंतीस हजार पांच सौ रुपए कर दिया नौ लाख रुपए के टैक्स को। लेकिन दोनों चीजें अलाउ होनी चाहिए। तो बस इतना डिफरेंस है जो इंडिविजुअल का ASSESSMENT है इसके अंदर। सरकार ने कहा हम प्रॉफिट, हम रेम्यूनरेशन भी अलाउ करने को तैयार हैं, हम इंटरेस्ट भी अलाउ हैं, लेकिन एक लिमिट से ज्यादा का अलाउ नहीं किया जाएगा। जो भी ये अलाउ किया जाएगा एक लिमिट में किया जाएगा। रेम्यूनरेशन देंगे लेकिन एक लिमिट से ज्यादा का रेम्यूनरेशन नहीं ले सकते हो। इंटरेस्ट भी हम देंगे लेकिन जो फेयर मार्केट रेंट चल रहा होगा वो हम बताएंगे कितना है, हम लिख दे रहे हैं एक्ट में, उससे ज्यादा का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। बाकी सारा क्वेश्चन आप कई बार इंटर में कर चुके हो, बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे ASSESSMENT इंडिविजुअल का किया जाता है। तो कैसे करेंगे इसके लिए? इसके लिए करेंगे हम profit as per profit and loss account. हाँ जी सर, क्वेश्चन यहीं से शुरू किया जाता है। अब इसके अंदर हम सारे एडजस्टमेंट्स कर देंगे। Adjustments under section thirty two forty three B. Account क्यों लिख दिया वहां?
समझ में आया? जितना भी अभी तक पढ़ाया एक्सेप्ट फोर्टी बी, ये बिल्कुल अभी समझ में नहीं आएगा जो मैं लिख रहा हूं, बस मुझे लिखने दो, क्योंकि नहीं लिखूंगा तो लॉजिकली गलत हो रहा है, इसलिए मुझे लिखने दो एक्सेप्ट फोर्टी बी। जितना भी मैंने पढ़ाया जो फर्म के ऊपर एप्लीकेबल है, डेप्रिसिएशन निकाल के सही वाला माइनस कर दो, साइंटिफिक के लिए डोनेशन दिया वो ट्रीटमेंट करो, दस से ऊपर का पेमेंट कैश में किया डिसअलाउ करो, कोई भी रिलेटिव को पेमेंट दिया फेयर मार्केट वैल्यू से ज्यादा का वो डिसअलाउ करो, वो सब कुछ करो जो इसके अंदर दे रखा है, हंड्रेड परसेंट करो सब कुछ। कोई अगर इंटरेस्ट पे किया ड्यू डेट तक पे नहीं किया फोर्टी थ्री बी में डिसअलाउ करो, सब कुछ जो मैंने बताया। अब जो ये निकल के आ गया इसमें दो चीजें और ऐड कर दो, रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स, क्योंकि अगर देखा जाए तो अलाउ होता है थर्टी सेवन के अकॉर्डिंग, लेकिन सरकार कहती है नहीं अभी ऐड कर दो इसके अंदर रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स। सर क्यों ऐड कर दो? क्योंकि बहुत ज्यादा वाला दे रखा है इसलिए ऐड कर दो। और इंटरेस्ट टू पार्टनर्स, ये दो चीजें ऐड कर दो बस केवल। बोले ठीक है, बोले हम माइनस करेंगे लेकिन लिमिट में करेंगे, और बोले अब माइनस करो इसमें से दोबारा, लेकिन पहले इंटरेस्ट टू पार्टनर माइनस करना, पहले इंटरेस्ट टू पार्टनर माइनस करना, पहले रेम्यूनरेशन माइनस मत करना। इजी है। और जो माइनस करने का सेक्शन होता है वो होता है सेक्शन फोर्टी बी। फोर्टी बी के अकॉर्डिंग, और कितना माइनस करोगे? करोगे at the rate of twelve percent और as per deed, whichever is lower. ये फोर्टी बी में लिखा हुआ है। डीड वो जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दे रखा होगा। अब एक्चुअली में सेक्शन फोर्टी नेगेटिव लैंग्वेज में मैंने क्या बताया था आज जब मैंने क्लास शुरू करी थी, मैंने कहा था पीजीबीपी चैप्टर तीन पार्ट्स में डिवाइड है, थर्टी से thirty six specific deductions, thirty seven general deductions, और फोर्टी वाले जितने भी सेक्शंस होंगे वो ये बताएंगे हम खर्चे को डिसअलाउ कर रहे हैं। फोर्टी बी ये अलाउ नहीं कर रहा है, ये एक्चुअली बारह परसेंट से ऊपर वाले को डिसअलाउ कर रहा है। वहां पे लिखा हुआ है ट्वेल्व परसेंट से ज्यादा का जो भी इंटरेस्ट दिया जाएगा वो आपका डिसअलाउ कर दिया जाएगा। देखो फोर्टी ए वन किया था हमने पेमेंट टू नॉन रेसिडेंट वाला, फोर्टी ए वन ए किया था हमने पेमेंट टू रेसिडेंट वाला, फोर्टी ए वन बी किया था इक्वलाइजेशन लेवी वाला, तो उसी सीरीज में फोर्टी बी भी मिलेगा। तो सर वहां टीच क्यों नहीं किया, वहां आपको समझ में नहीं आता मैं क्या कहना चाहता हूं। है पीजीबीपी का ही सेक्शन, लेकिन ये केवल फर्म के रेस्पेक्ट में है, और ये कहता है फर्म के पार्टनर्स को इंटरेस्ट दिया जाएगा तो इन एक्सेस ऑफ ट्वेल्व परसेंट disallow कर दिया जाएगा।
तो हम 12% के ऊपर वालों को डिसअलाउ कर रहे हैं, 18% दे रखा था तो 18% वाले को ऐड कर दिया और 12% वाले को माइनस कर दिया, तो एक्चुअली में 6% डिसअलाउ हो गया ना। अगर सर उन्होंने माइनस कर रखा होगा ऑलरेडी 10%, तो हम ना ऐड करेंगे ना माइनस करेंगे, क्योंकि 12% से कम का होगा तो फिर ऐड करके सेम माइनस करना पड़ेगा, तो क्या फर्क पड़ेगा। इसके बाद जो बचता है बेटा उसको कहा जाता है Book प्रॉफिट। और कई बार पेपर में केवल ये Book प्रॉफिट निकालने के लिए भी आता है, कई बार ये Book प्रॉफिट भी निकालने, बस इतना ही क्वेश्चन देते हैं, Book प्रॉफिट निकाल दो कितना Book प्रॉफिट होगा। और Book प्रॉफिट में से जो आप चीज माइनस करेंगे वो यहाँ के हर बच्चों को पता है, माइनस करेंगे रेम्यूनरेशन टू वर्किंग पार्टनर्स। अब ये वर्किंग को हाईलाइट कर दूँ, नॉन वर्किंग का रेम्यूनरेशन अलाउ होता ही नहीं। इंटरेस्ट मिल जाएगा क्योंकि इंटरेस्ट पैसे पे मिल रहा है, पैसा तो नॉन वर्किंग ने भी लगाया होगा, जितना लगाया होगा उस पर मिला होगा, लेकिन क्योंकि रेम्यूनरेशन काम करने के बदले मिलता है, तुमने नॉन रेम्यूनरेशन को दे रखा होगा, ऐड कर दो, लेकिन जब माइनस करेंगे सही वाला तो केवल वर्किंग पार्टनर्स को माइनस करेंगे, नॉन वर्किंग पार्टनर्स के लिए माइनस नहीं किया जाएगा। कितना माइनस करेंगे ये चीज है सेक्शन 40, अंडर सेक्शन 40 बी, यहां पे भी दोनों का सेम सेक्शन है, और 40 बी नहीं लिखोगे तो मार्क्स कट हो जाएंगे, ये समझ लो आप, आपको लिखना पड़ेगा 40 बी और कितना रेम्यूनरेशन है। तो मैंने यहां पे लिखा रेम्यूनरेशन, यही निकालता हूं मैं, मैंने लिखा, यहां लिखा मैंने Book प्रॉफिट और यहां लिखा रेम्यूनरेशन अप टू 3 लाख, 3 लाख तक Book प्रॉफिट है तो रेम्यूनरेशन की लिमिट है 1,50,000 और 90% of Book profit whichever is more. हमें लेसर की आदत पड़ गई है, लोअर की आदत पड़ गई है, लेकिन यहां पे मोर लिखा हुआ है, मतलब 2,70,000, 3 लाख अगर किसी का है तो 3 लाख का मतलब 90% दो लाख सत्तर, 1 लाख किसी का है तो उसको एक पचास, 2 लाख किसी का है तो 2 लाख में एक पचास और एक अस्सी, विच एवर इज हायर. 3 लाख है, एक पचास तो कम से कम मिलेगा ही मिलेगा, और एक पचास की वजह से लॉस भी आ सकता है। किसी का 1 लाख Book प्रॉफिट निकल के आया, अब 1 लाख का 90% 90,000 और रेम्यूनरेशन एक पचास, नब्बे एक पचास में हायर किया हुआ एक पचास, तो 1 लाख में एक पचास माइनस कर दोगे और बिजनेस का लॉस 50,000 रुपए निकल के आ जाएगा। सरकार ये मानती है 1,50,000 रुपए तो रेम्यूनरेशन बहुत जस्टिफाइड है, मिलना ही चाहिए।
हाँ, 90% अगर एक पचास से ज्यादा आया तो हम ज्यादा वाला रेम्यूनरेशन दें, 90% तक देने को तैयार है। तो किसी का 3 लाख रुपए निकल के आया तो 3 लाख का नौ, नब्बे परसेंट दो लाख सत्तर हजार, तीस हजार रुपए केवल फर्म की इनकम बनेगी। कितना सारा सरकार अलाउ कर रही है सोचो। लेकिन अगर मोर देन 3 लाख है बेटा तो 3 लाख से ज्यादा का है तो कितना हो जाएगा, एबव रुपीज 3 लाख तो हो जाएगा sixty percent of, sixty percent of the amount in excess of 3 lakh. 3 lakh के ऊपर वाले पे तो 4 लाख है, तो 3 लाख पे तो आप निकाल दो, जो ऊपर वाले से निकाला गया 270 तो हो ही गया। अब 3 लाख के ऊपर कितना हो गया, 1 लाख, 1 लाख का 60% तो 60,000 प्लस 2,70,000, 3,30,000 रुपए। मतलब कोई कहता है मेरा Book प्रॉफिट 4 लाख रुपए है, तो पहले तो 3 लाख के रेस्पेक्ट में 270 निकल के आ गया, प्लस 1 लाख का 60% वो 60,000 आ गया, ये हो गया 3,30,000 रुपए। और एज पर डीड which ever is lower, अगर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इससे कम दे रखा होगा जो स्लैब के अकॉर्डिंग निकल के आता तो कम वाला माइनस किया जाएगा। लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते हो कि अगर कम वाला दे रखा हो तो ना ऐड करो ना माइनस करो। इंटरेस्ट में पॉसिबल था क्योंकि इंटरेस्ट पहले किया जा रहा है। ये तो Book प्रॉफिट के बेस पे निकालेंगे तो पहले ऐड तो करना ही पड़ेगा। बिना Book प्रॉफिट के स्लैब लगाए कैसे पता चलेगा कि पहले वाला कम था या ज्यादा था? तो इसमें हो सकता है जो ऐड किया गया हो वही माइनस करना पड़ जाए इन स्लैब में, और एज पर डीड मतलब जो प्रॉफिट लॉस अकाउंट में दे रखा है उसमें जो लोअर होगा वो माइनस किया जाएगा, और केवल वर्किंग पार्टनर्स के लिए माइनस किया जाएगा, only for the working partners. केवल यही रेम्यूनरेशन निकालने के लिए क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली एग्जाम में आता रहता है केवल। और जो ये निकल के आएगा इसको कहा जाता है बेटा बिजनेस, बिजनेस इनकम। जो पीजीबीपी की इनकम है ये बिजनेस की या प्रोफेशन की इनकम निकल के आ गई फर्म की। बस ये दो एडजस्टमेंट्स करने हैं, बाकी तो जितने हमने पीजीबीपी के क्वेश्चंस करे वैसे ही चल रहे हैं, दो एडजस्टमेंट्स करनी है। अब इसके अंदर हम इसकी बाकी इनकम ऐड कर देंगे अगर दे, क्योंकि पीजीबीपी में तो हमने माइनस कर दी होंगी लॉन्ग टर्म वगैरह, वो तो हमने किया ही था। जो अदर हेड्स की इनकम होती है उनको हम दोबारा से ऐड कर देंगे, इसको बोल देंगे जीटीआई। फिर जीटीआई में से यहां माइनस करेंगे डिडक्शंस, चैप्टर सिक्स ए बहुत कम एलिजिबल होंगी, एट्टी सी ले ही नहीं पाएगा इंडिविजुअल एच यू एफ के लिए, एट्टी ट्रिपल सी केवल इंडिविजुअल के लिए, एट्टी डबल सी डी केवल सैलरीड इंडिविजुअल, इंडिविजुअल के लिए, चाहे सैलरीड नहीं भी हो वो भी ले सकते हैं। Eighty D individual H U F के लिए हैं, eighty double D resident individual H U F के लिए हैं, एट्टी डबल डी भी resident individual resident H U F के लिए हैं। बहुत सारी ऐसी जो ले ही नहीं पाएंगे ये वाली। Eighty I A to eighty I E वाली क्लेम कर लेंगे, eighty I A, eighty I B, eighty I C, eighty I D, और जो दो और भी क्लेम कर लेंगे जो सबसे ज्यादा यूज में आएंगी, एट्टी जी और एट्टी डबल जी सी। और भी बहुत सारी, आधी से ज्यादा तो कर ही नहीं पाएंगे क्लेम, क्योंकि वहां असेसी इंडिविजुअल एच यू एफ लिखा हुआ, टी टी ए नहीं कर पाएंगे, वो इंडिविजुअल को बेनिफिट मिलता है। लेकिन ये दो ढंग से एट्टी आई ए वगैरह बात के लिए छोड़ो, ये दो ढंग से कर लेना यार। तो यहां पे भी एन ई एस एस सी है, ये डोनेशन वाली है और ये डोनेशन टू पॉलिटिकल पार्टी वाली है। आज ही जो मैंने इंटर के नोट्स डाले हैं एट्टी जी में बार बार कह रहा हूं बेटा मेरे यूट्यूब पे एट्टी जी अपलोड है, कोई अमेंडमेंट नहीं है, प्लीज देख लो एट्टी जी के लिए। और डबल जी सी तो बहुत ईजी है, पॉलिटिकल पार्टी को जो भी डोनेशन देते हो पूरा का पूरा डबल जी सी में माइनस हो जाता है किसी भी एस एस सी के लिए। कंपनी हो तो डबल जी बी में करते हैं माइनस, कंपनी के अलावा कोई और एस डबल जी सी में माइनस करते हैं और ये फर्म की इनकम निकल के आ जाएगी। देखो मैंने फर्म की आपको टोटल, मैंने कहा था मैं आधे घंटे में चैप्टर खत्म कर दूंगा ये वाला, दो ही ट्रीटमेंट करने हैं। पीजीबीपी के क्वेश्चंस मैंने कितने सारे करवाई दिए हैं आपके लिए, अभी मैं तीन चार क्वेश्चन इसके भी करवाऊंगा मैं आपके लिए, लेकिन पहले मैं टैक्स निकालना सिखा दूं। इस टोटल इनकम पे टैक्स कैसे निकालेंगे वो मैं आपको ऊपर ही रेट लिखना बता चुका हूं, स्पेशल रेट्स, लेकिन यहां पे भी लिख देता हूं एक बार में। जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा 20% under section 112, long term capital gain 10% in excess of 1 lakh under section 112A। हालांकि अगर लिस्टेड डिबेंचर्स होंगे तो 10% हो जाएगा, लिस्टेड सिक्योरिटीज होंगी जिस पे 112A नहीं लग रहा होगा विद इंडेक्सेशन विदाउट इंडेक्सेशन, मतलब 20 के सारे प्रोविजंस एप्लीकेबल होंगे। अगर आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा तो हम लगाएंगे 15% under section triple one A. Casual income होगी तो हम लगाएंगे 30% under section 115 double B. और अब ये बच गई बैलेंस इनकम। इस पे हमेशा जनरल रेट लगता है, जहां से शुरुआत करी थी वो 30%। इसको हम ऐड कर लेंगे सबके लिए प्लस सरचार्ज।
if any add कर देंगे। 12% if total income exceeds rupees 1 crore. अगर टोटल इनकम 1 करोड़ को एक्सीड कर रही है तो 12% से, इफ एनी, अगर नहीं कर रही होगी तो नहीं लगाएँगे। और फिर यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं health and education cess, education at the rate of 4%, और ये निकल के आ जाती है फर्म की टैक्स लायबिलिटी। लेकिन मैं क्वेश्चंस करवाऊं उससे पहले एक बात और, बहुत इजी है चैप्टर, बस ये फॉर्मेट है जो कुछ है, बस इंटरेस्ट 12% से ऊपर वाला डिसअलाउ कर देना, बुक प्रॉफिट निकालना, रेम्यूनरेशन माइनस कर देना, बाकी तो टैक्स जैसे निकालते हैं, कितने टैक्स निकाले हुए हैं आपने उस चैप्टर के अंदर, बस वहाँ पे स्लैब लगाते थे बैलेंस पे, यहाँ स्लैब नहीं लगाना है, यहाँ बैलेंस इनकम पे 30% लगाना है, बाकी रेट तो सेम है। लेकिन अब पार्टनर्स की इनकम भी निकालेंगे। अब पार्टनर्स की इनकम निकालेंगे तो सपोज करते हैं यहाँ पे लिख दिए पी वन पार्टनर वन, यहाँ पे पार्टनर टू, यहाँ पे पार्टनर थ्री, जितने भी दे रखे होंगे हम अज्यूम करते हैं 3 पार्टनर्स थे, हम अज्यूम करते हैं। इनकी अपनी जो इंडिविजुअल इनकम होगी वो तो बाद में डिस्कस करेंगे। इनको फर्म से 3 अमाउंट मिलते हैं, एक तो फर्म से इन्हें इंटरेस्ट मिलेगा, एक फर्म से इन्हें रेम्यूनरेशन मिलेगा, और जो ये जो अमाउंट होगा टोटल इनकम, इस इनकम में से जब फर्म ये टैक्स पे कर देगी तो इसके बाद जो बच जाएगा ये भी तो इनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। गेटिंग माय पॉइंट? रेम्यूनरेशन बेहिसाब नहीं होगा, लेकिन जो लिमिट में था वो तो इनको मिलना चाहिए। जो इंटरेस्ट 12% तक का होना चाहिए था वो तो इनको मिलेगा। फिर प्रॉफिट पे टैक्स पे करने के बाद जो बच जाएगा, जैसे कंपनी डिविडेंड देती है तो फर्म भी अपने पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करेगी, तो 3 अमाउंट मिलते हैं। पहला अमाउंट मिलता है interest from the firm, interest from the firm. दूसरा अमाउंट मिलेगा रेम्यूनरेशन, और तीसरा मिलेगा share in the income of firm.
डिविडेंड नहीं बोलेंगे, डिविडेंड कंपनी के केस में बोलते हैं, इसको बोलेंगे share in the income of firm. और ढंग से याद कर लेना, एग्जेम्प्ट। तीसरा वाला अंडर सेक्शन टेन टू ए, सेक्शन याद करना बेहद जरूरी है, बेहद। और इसमें तीनों में पहले डैश लगा दो। एग्जेम्प्ट क्यों है? क्योंकि फर्म ने टैक्स पे किया, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट किया, तो इस अमाउंट पे जिस टोटल इनकम पे मैं राउंड, राउंड बना रहा हूं, इस पे पहले ये वाला टैक्स पे हो गया, उसके बाद ही तो डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, तो ऑलरेडी टैक्स पे हो गया। उन्हीं पार्टनर्स ने अपना पैसा लगा के, रिस्क लगा के पैसा कमाया, फर्म के तरीके से टैक्स पे किया, अब इंडिविजुअली भी टैक्स पे करें भाई, तो एग्जम्पशन का बेनिफिट दिया गया टेन टू ए के अंदर। लेकिन इंटरेस्ट टैक्सेबल नहीं है वो, क्योंकि इंटरेस्ट तो इनकम निकालते समय माइनस कर दिया गया था, रेम्यूनरेशन तो फर्म की इनकम निकालते समय माइनस कर दिया गया था, तो ये तो टैक्सेबल होना चाहिए, तो ये टैक्सेबल इनके हाथ में हो जाएगा। सर कितना टैक्सेबल होगा? जितना फर्म की इनकम में से माइनस किया गया होगा उतना। अगर सपोज करते हैं अठारह percent profit and loss account में दे रखा था, तो यह अठारह परसेंट नहीं होगा। ये फर्म की इनकम निकालते समय हमने छह परसेंट तो एड बैक कर दिया होगा, तो छह परसेंट पर तो फर्म टैक्स पे कर चुकी है ना, तो ये तो बारह परसेंट ही। तो लॉजिक याद कर लो, जितना फर्म को बेनिफिट दिया गया होगा, फर्म की इनकम में से माइनस किया गया होगा, वो पार्टनर्स के हाथ में टैक्सेबल होगा। इसी तरीके से रेम्यूनरेशन जितना अल्टीमेटली अलाउ किया गया होगा, लेकिन ये वाला अमाउंट एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और ये पेपर में बहुत आता है, बहुत। टेन टू ए याद कर लेना, मैं बार बार कह रहा हूं। फिर मैं पूछता हूं बताओ बेटा किस हेड की इनकम बनेगी, तो बच्चे कहते हैं इंटरेस्ट सर अदर सोर्सेज में जाती है, रेम्यूनरेशन सैलरी में जाती है, सब गलत। ये हमेशा पीजीबीपी की इनकम मानी जाएगी। पार्टनर्स को कुछ भी मिलेगा, मतलब जो शेयर एग्जेम्प्ट हो गया है, अगर हम पूछें किस हेड की इनकम है, ये अलग बात है एग्जेम्प्ट है, लेकिन हेड इसका भी पीजीबीपी माना जाएगा। क्यों सर? देखो रेम्यूनरेशन ये एम्प्लॉय के तरीके से काम नहीं कर रहे, इन्हें खुद काम कर रहे हैं, अपने ही बिजनेस के लिए काम कर रहे हैं। देखा जाए अगर ये रेम्यूनरेशन नहीं लेते तो अल्टीमेटली तो शेयर इन द फर्म बढ़ जाता ना। इंटरेस्ट नहीं लेते तो वो इंटरेस्ट तब भी नहीं मिलता, तब इंटरेस्ट के नाम से नहीं मिलता, सिर्फ share in the income of firm के नाम से मिलता, क्योंकि आज जो खर्चा नहीं करवाओगे तो फर्म की इनकम बढ़ जाएगी। रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट इसलिए ले लेते हैं क्योंकि फर्म की थोड़ी टैक्स लायबिलिटी कम हो जाए, लेकिन अल्टीमेटली तो फर्म के ही हिस्से में से ले रहे हो ना। तो ये क्वेश्चन कोई पूछ ले कभी आपसे, जो इंटरेस्ट या रेम्यूनरेशन मिलता है वो किस हेड में टैक्सेबल होगा, वो पीजीबीपी हेड में टैक्सेबल होगा। अब इनकी अदर इनकम ऐड कर दो जो फर्म के अलावा है, ये हो सकता है कहीं और भी काम कर रहे हो, इन्होंने अपना कोई घर बेचा हो, पर्सनल लेवल पे भी तो इनकी इनकम होगी, तो वो इनकम को सारी ऐड कर दो। क्वेश्चन पेपर में वो भी कभी दे रखी हो सकती हैं और ये उनकी जीटीआई निकल के आ जाएगी।
इस जीटीआई में से माइनस करेंगे deductions under section eighty C to eighty U, या तो चैप्टर सिक्स ए बोलो या बोलो एट्टी सी, और यहाँ बहुत सारी एप्लीकेबल हो गई, eighty C, eighty triple C, eighty double C D, eighty D, eighty double D, eighty double D B, eighty E, eighty G, eighty double G, eighty G G A, eighty double G C, eighty T A, T T B, eighty Q Q B, eighty R R B, सारी की सारी एप्लीकेबल हो गई और ये निकल के आ जाएगी बेटा टोटल इनकम। इस पे भी टैक्स निकाला जा सकता है, इस पे भी, अब इनका भी टैक्स, लेकिन इनका टैक्स हम बहुत बार निकाल चुके हैं। टैक्स लाइबिलिटी के सारे के सारे क्वेश्चन ही मेरे इंडिविजुअल्स वाले थे। अब इनकी इनकम के भी पांच हिस्से कर देंगे, लॉन्ग टर्म पे बीस परसेंट, लॉन्ग टर्म पे दस परसेंट, शॉर्ट टर्म पे पंद्रह परसेंट, कैजुअल इनकम पे थर्टी। बस यहां बैलेंस पे थर्टी लगा था, यहां बैलेंस पे स्लैब लग जाएगा एज को देखते हुए और स्टेटस को देखते हुए। सरचार्ज की चार लिमिट होती है, जो टैक्स निकालना सिखाया था वैसे टैक्स निकालेंगे। And this is the ASSESSMENT OF THE PARTNERSHIP FIRM. ये लॉजिक सारे एक क्वेश्चन करवाऊंगा, सारे लॉजिक आपके क्लियर हो जाएंगे, तुरंत इमीडिएटली क्लियर हो जाएंगे। बस दो ही चीजें करने वाली हैं बेसिकली, बस इंटरेस्ट बारह परसेंट से ऊपर वाला डिसअलाउ कर देंगे और बुक प्रॉफिट्स के अकॉर्डिंगली किया जाएगा। Profit and loss account of X Y A limited liability firm, कोई फर्क नहीं पड़ता है, फर्म और एलएलपी दोनों का कंसेप्ट हंड्रेड परसेंट सेम है बिल्कुल। Which satisfies all the conditions of A one eighty four और फोर्टी बी, इसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। फोर्टी बी की कंडीशन तो हमें पता है कि लिमिट से ज्यादा का नहीं देंगे, वन एट्टी फोर को भी डिस्कस करूंगा, पहले प्रैक्टिकल क्वेश्चन एक करवा दूं। Cost of goods sold, remuneration to partners, remuneration to employees, interest to partners, income tax, other expenses, sales tax outstanding. Sales tax की जगह आप GST मान लेना इस बार। सेल्स भी लिखा हुआ है, इंटरेस्ट ऑन कंपनी डिपॉजिट्स भी दे रखा है। Addition formation out of other expenses twenty five five hundred is not deductible. Outstanding sales tax paid on first November two thousand twenty, इसको कर लेते हैं हम लोग अब ट्वेंटी टू। जो मैं नई आपको दूंगा आज PDF अपलोड करूंगा वो सारी अमेंडेड होगी बेटा। बस अब सारा क्वेश्चन हो गया। अब करते हैं इस क्वेश्चन के लिए। पूछा है हमसे बुक profit and maximum remuneration to partners which is deductible. Income अपने आप ही निकल जाएगी, ये दोनों चीजें निकाल देंगे तो। Net profit five lakh twelve thousand five hundred. अभी भूल जाना उसके लिए, पहले आप इंटरेस्ट रेम्यूनरेशन को भूल के पीजीबीपी के तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। अदर एक्सपेंसेस के अंदर पच्चीस हजार पांच सौ नॉन डिडक्टेबल है, थर्टी सेवन मतलब कैपिटल नेचर के हो सकते हैं, पर्सनल हो सकते हैं, तो हमने अदर एक्सपेंसेस को एड बैक कर दिया अंडर सेक्शन थर्टी सेवन वन twenty five thousand five hundred.
आउटस्टैंडिंग सेल्स टैक्स पेड, आप इसको जीएसटी मान लेना, क्या फर्क पड़ता है, is paid on 1 November 2022। Due date के बाद पे किए जा रहे हैं। ड्यू डेट देखो आउटस्टैंडिंग था ड्यू डेट के बाद, और 43 बी ए कहता है कि अगर आपने सरकार को कोई भी टैक्स वगैरह पे किया है तो 113 1 की डेट तक पे करोगे तभी माइनस होगा। तो देखो मैंने यहाँ पे एड बैक किया आउट और क्या लिख दिया, paid after due date specified under section 113 1, और 1/10 को मैंने एड बैक कर दिया। देखो 1/10 को एड बैक कर दिया। Interest to partners is not deductible to the extent of 15,000। अभी इजी हो गया, उन्होंने 12% से ऊपर वाला सीधे आपको बता दिया। उन्होंने माइनस कर रखा है 1,20,000 और कहते हैं 15,000 रुपए माइनस नहीं होना चाहिए, मतलब 12% से ऊपर जो निकलता वो 15,000 रुपए होता। तो इस क्वेश्चन में इंटरेस्ट टू पार्टनर सीधे ऐड कर दिया गया 15,000। वरना हम क्या करते, परसेंटेज दे रखी होती तो पहले वो वाला ऐड करते, 12% वाला निकाल के माइनस करते। ये क्वेश्चन भी करेंगे लेकिन नेक्स्ट क्लास में, अभी बस एक क्वेश्चन करवाना चाहता हूं इसलिए एक क्वेश्चन करवा रहा हूं। तीनों एडजस्टमेंट्स हो गए, हाँ जी सर हो गए। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आना चाहिए, रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स सर पहले ऐड करेंगे फिर बुक प्रॉफिट निकालेंगे फिर माइनस करेंगे, तो remuneration to partner, remuneration to partner 8,50,000 रुपए के लिए एड बैक कर दिया। रेम्यूनरेशन टू एम्प्लॉय सर ये तो आना ही चाहिए। इंटरेस्ट टू पार्टनर्स ट्रीटमेंट हो चुका है सर। इनकम टैक्स कल आपने बताया था डिसअलाउ कर देते हैं, तो इनकम टैक्स देखो 52,500 डिसअलाउ कर दिया। सेल्स आनी चाहिए, interest on company deposit sir other sources की इनकम होती है, इसने किसी कंपनी के डिबेंचर्स वगैरह लिए होंगे फर्म ने, उस पर शेयर इंटरेस्ट मिल रहा है तो 270 को माइनस कर दिया हमने। अब ये जो बचा इसको हम पीजीबीपी की इनकम नहीं बोलेंगे, बुक प्रॉफिट, क्योंकि अभी एक चीज माइनस होने से रह गई है रेम्यूनरेशन, इसके अंदर अभी रेम्यूनरेशन माइनस होना है। तो सर रेम्यूनरेशन कैसे माइनस करेंगे, हम देखते हैं बुक प्रॉफिट कितना है। तो 3 लाख रुपए तक का तो दो सत्तर हजार हमने ऐड कर दिया, 3 लाख में 150 और 90%, 3 लाख का 90, 270, विच एवरेज हायर 270, और 3 लाख के ऊपर तो बारह nine, twelve ninety five, five hundred में से 3 लाख माइनस किया, nine lakh ninety nine five, five hundred, इसका 60% निकाल दिया, eight lakh sixty seven three hundred, ये मैक्सिमम हो गया, इससे ज्यादा माइनस नहीं हो। लेकिन अगर हमसे पूछा था टोटल इनकम निकालो तो हम फिर इसको कंपैरिजन करते इस रेम्यूनरेशन से 8,50,000 से, और डीट के अकॉर्डिंग 850 था, तो लोअर कितना निकल के आएगा, लोअर 850 निकल के आएगा। तो ये वाला एक्चुअली में मैक्सिमम हो गया। क्वेश्चन यही क्यों खत्म कर दिया गया कि क्वेश्चन में पूछा गया है मैक्सिमम बताओ रेम्यूनरेशन कितना होगा।
फोर्टी बी के हिसाब से। लेकिन अगर हमसे कहते हैं इसकी टोटल इनकम निकालो तो ये मिल सकता था, लेकिन इन्होंने ऑलरेडी दे रखा था आठ पचास, इन्होंने ऑलरेडी कम ही दे रखा था, तो हम क्या करते, बुक प्रॉफिट में से हम यहां माइनस कर देते आठ लाख पचास हजार, और जो बच जाता वो बिजनेस की इनकम निकल के आ जाती फर्म की, और ये आपका आंसर निकल के आएगा। सर इतना इजी है, एग्जैक्टली इतना इजी है। जैसे हमने क्वेश्चंस करे वैसे क्वेश्चंस करेंगे, बस इंटरेस्ट हम बारह परसेंट से ऊपर वाला ऐड कर देंगे, बुक प्रॉफिट निकल के आएगा, रेम्यूनरेशन हम माइनस करेंगे। लेकिन दो क्वेश्चन जो पहले और दूसरे हैं वो तो बहुत ही क्लासिक क्वेश्चंस हैं, जबरदस्त, आपको इन क्वेश्चन करने में मजा आ जाएगा, बहुत मजा आएगा। आज मैं ये वीडियो अपलोड कर दूंगा, किसी को जरा सा भी कोई डाउट है किसी भी तरीके का बेझिझक मुझसे पूछो, और क्वेश्चन करना चाहो तो पहला क्वेश्चन तो मैं विद सॉल्यूशन दूंगा, बाकी तीन के मैं सॉल्यूशन हटा दूंगा। पढ़ना नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, लेकिन खुद भी पढ़ने की कोशिश करना, मजा आएगा आपके लिए बहुत ज्यादा। ये फॉर्मेट बच्चे बहुत कहते हैं सर इस फॉर्मेट ने बहुत हेल्प करी हमारी एग्जाम टाइम में। ये जो फॉर्मेट इस समय डिस्प्ले हो रहा है, ये फर्म का आपका आठ नंबर का क्वेश्चन ठीक करवा देगा बेटा। फर्म जरूर आएगा हंड्रेड परसेंट फर्म का केस वगैरह वो तैयार करके देंगे, फर्म बहुत आता है। नेक्स्ट क्लास में ये चार क्वेश्चंस करेंगे, एक टेन ईयर्स में क्वेश्चन आया हुआ मेरा फेवरेट क्वेश्चन है, वो भी हम फर्म का क्वेश्चन करेंगे। और इसके बाद फर्म एक डेढ़ घंटे में खत्म हो जाएगा। उसके बाद मैं शुरू करूंगा ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स, जिसको ए एम टी भी कहा जाता है।